नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. बिहार का कोरोना अपडेट लेकर आज मैं फिर से आपके सामने हाजिर हूं। 18 अगस्त का कोरोना अपडेट बिहार स्वास्थ्य विभाग ने जारी कर दिया है। जो आंकड़े साझा किए हैं नए संक्रमित मरीजों के मिलने की, उनकी संख्या है बत्तीस यानी पिछले 24 घंटे में पूरे बिहार से बत्तीस नए कोरोना संक्रमित मरीज मिले हैं। इसके साथ ही बिहार में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या पहुंच गई है एक लाख नौ हजार आठ सौ पचहत्तर पर। जी हाँ, बिहार में अब कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या एक लाख को कब का पार कर चुकी थी। इस नए कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या के साथ ही बिहार में अब संक्रमण की संख्या एक लाख नौ हजार आठ सौ पचहत्तर पर पहुंच गई है। चलिए एक नजर डाल लेते हैं कि किस जिले से कितने संक्रमित मरीज पिछले 24 घंटे में मिले हैं उस पर। अररिया संतानवे, अरवल चौंतीस, औरंगाबाद एक सौ छत्तीस, बांका उनतीस, बेगूसराय एक सौ चौंसठ, भागलपुर एक सौ पचासी, भोजपुर छियासठ, बक्सर इकहत्तर, दरभंगा तैंतालीस, ईस्ट चंपारण दो सौ, गया चौंसठ, गोपालगंज इकसठ, जमुई आठ, जहानाबाद छियालीस, कैमूर बाईस, कटिहार छियानवे, खगड़िया इकतीस, किशनगंज उनचास, लखीसराय पचास, मधेपुरा तैंतालीस, मधुबनी दो सौ चौंतीस, मुंगेर इक्यावन, मुजफ्फरपुर एक सौ पैंतीस, नालंदा चौरानवे, नवादा तेईस, पटना तीन सौ अड़सठ, पूर्णिया एक सौ उनचालीस, रोहतास सड़सठ, सहरसा एक सौ सोलह, समस्तीपुर पैंतालीस, सारण एक सौ तिरपन, शेखपुरा अट्ठाईस, शिवहर बाईस, सीतामढ़ी चौरानवे, सिवान बत्तीस, सुपौल पैंतीस, वैशाली बयालीस, वेस्ट चंपारण इक्यासी। इस तरह पिछले 24 घंटे में कुल बत्तीस सौ संतावन नए कोरोना संक्रमित मरीज पूरे बिहार से मिले हैं। बिहार स्वास्थ्य विभाग ने पिछले 24 घंटे का जो डाटा साझा किया है, जो जानकारी दी है, उसे देखने के बाद पता चलता है कि बिहार में पिछले 24 घंटे में 10 जिले ऐसे हैं जहां 100 से ज्यादा संक्रमित मरीज मिले हैं। पटना में 300 से ज्यादा मिले हैं, ईस्ट चंपारण और गया में 200 से ज्यादा। वहीं अगर बात करें 90 से ज्यादा नए संक्रमित मरीजों के मिलने की, तो उसमें अररिया, नालंदा, कटिहार और सीतामढ़ी हैं जहां 90 से ज्यादा संक्रमित मरीज मिले हैं। बत्तीस सौ संतावन नए संक्रमित मरीज पूरे बिहार से पिछले समय में मिले हैं। अब बिहार में संक्रमण का जो संख्या है वो एक लाख नौ हजार को पार कर चुका है, तकरीबन समझिए कि एक लाख दस हजार के आसपास पहुंच गया है। बिहार में चैन जो है वो ब्रेक होता नजर नहीं आ रहा है। कभी मामले बढ़ते हैं तो कभी घट जाते हैं, यानी कि जांच के आधार पर कभी मामलों में बढ़ोतरी होती है, जिस तरह से जांच होती है उस तरह से मामलों की संख्या में बढ़ोतरी दर्ज होते रहती है। तो बिहार में फिलहाल संक्रमण का दर लगातार बढ़ते जा रहा है, घटने का नाम नहीं ले रहा है। लॉकडाउन बढ़ा दिया गया है, लेकिन लॉकडाउन बढ़ाने का कुछ खास असर अब तक देखने को नहीं मिल रहा है, क्योंकि संक्रमण की संख्या बिहार में वो कम होते नजर नहीं आ रही है। लगातार 3000 से ज्यादा मामले मिलते ही जा रहे हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।